ICC under 19 world cup के फाइनल में england को पीटकर team india ने तो रच दिया है इतिहास, लेकिन इस वर्ल्ड कप की टीम में से दो खिलाड़ी ऐसे हैं जिनके रूप में हमें मिलेंगे हमारे नए धोनी और युवराज।
ICC under 19 world cup के फाइनल में england को पीट कर team india ने न सिर्फ इस विश्व कप को अपने नाम कर लिया, बल्कि अंडर 19 वर्ल्ड कप को 5 बार जीतने का कारनामा भी कर दिखाया है। लेकिन भारत को वर्ल्ड चैंपियन बनाने वाले उन युवा खिलाड़ियों के सफर की तो ये सिर्फ शुरुआत है और अब लंबे समय से जिन खिलाड़ियों की कमी team india की सीनियर टीम को खल रही है, वो इन युवा सितारों के रूप में पूरी होने वाली है। team india की युवा ब्रिगेड में से ही हमें नए महेंद्र सिंह धोनी और युवराज सिंह मिलने वाले हैं, जो आने वाले समय में भारत के लिए पूरी दुनिया में झंडे गाड़ेंगे। चलिए आपको बताते हैं आखिर वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनके रूप में हमें नए युवी और माही मिल गए हैं।
मिडिल ऑर्डर में किसी भी नंबर पर बल्लेबाजी, साथ ही में सीधे हाथ से तेज गेंदबाजी। अंडर 19 वर्ल्ड कप के फाइनल में 5 विकेट चटकाने वाले राज बाबा हैं team india के नए धाकड़ ऑलराउंडर।
युवराज सिंह के जाने के बाद से team india में एक प्रॉपर ऑलराउंडर की कमी है, जो मिडिल ऑर्डर में कहीं भी बल्लेबाजी करने में सक्षम हो और अपनी कप्तानी से भी मैच में टीम को वापसी करवाए। लेकिन अब अंडर 19 के युवा सितारे राज बाबा के रूप में यह कमी पूरी होने वाली है। राज बाबा ने under 19 world cup final में भारत की जीत में सबसे बड़ा रोल अदा किया और england के 5 विकेट झटक कर उनको नानी याद दिला दी। राज बाबा के अंडर 19 वर्ल्ड कप की बात करें तो उन्होंने 6 मैचों में 252 रन ठोके, उनका एवरेज 63 और स्ट्राइक रेट 100 से भी ज्यादा का रहा और युगांडा के खिलाफ 162 रन की पारी भला कौन भूल सकता है। उल्टे हाथ के राज बाबा सीधे हाथ से फास्ट बॉलिंग करते हैं और उन्होंने 6 मैचों में बतौर गेंदबाज 9 विकेट भी चटकाए। उनका एवरेज बतौर बॉलर 16 और इकोनॉमी महज 4.5 का रहा। और तो और बाबा और यूवी के बीच में रिश्ता भी काफी पुराना है, यहां तक कि राज बाबा युवराज सिंह की गोद में खेला करते थे। युवराज सिंह के बचपन के कोच सुखविंदर बाबा, जिनकी छत्रोछाया में युवराज सिंह ने अपने क्रिकेट करियर की शुरुआत की थी, वो ही राज बाबा के पिता हैं। यानी कि जिन्होंने यूवी की ट्रेनिंग दी है, अब वही राज बाबा को ट्रेनिंग दे रहे हैं। तो भला ये खिलाड़ी यूवी से अलग कैसे हो सकता था। आपको शायद जानकर हैरानी होगी कि राज बाबा के दादा त्रिलोचन सिंह बाबा 1948 के ओलंपिक खेलों में भारत के लिए हॉकी में गोल्ड मेडल जीत चुके हैं और अब उनका पोता अपने ही अंदाज में देश का नाम रोशन कर रहा है और आने वाले समय में भारतीय क्रिकेट का बड़ा सितारा बनेगा।
महेंद्र सिंह धोनी की तरह अगर किसी खिलाड़ी को छक्का मारकर मैच फिनिश करने की आदत लग जाए तो इससे बेहतरीन आदत, इससे शानदार आदत भला और क्या हो सकती है। और अंडर 19 वर्ल्ड कप के दिनेश बाना ने वर्ल्ड कप के फाइनल में छक्का मारकर team india को जीत दिलाई और अब वो भारत की सीनियर टीम के लिए भी ऐसा काम करने के लिए तैयार है और हमारे बनेंगे नए महेंद्र सिंह धोनी।
महेंद्र सिंह धोनी जैसा विकेटकीपर बल्लेबाज तो मिलना इतना आसान नहीं, लेकिन अब अंडर 19 के युवा सितारे दिनेश बाना के रूप में team india के लिए ये खोज पूरी होने वाली है। लंबे समय से team india ऐसे बल्लेबाज की खोज में है जो मिडिल ऑर्डर में कहीं पर भी बल्लेबाजी करने में सक्षम हो और दिनेश बाना इसके लिए सटीक विकल्प बनकर उभर रहे हैं। दिनेश बाना महेंद्र सिंह धोनी की तरह ही कॉन्फिडेंस से लबरेज हैं और खुद पर इतना आत्मविश्वास पहले कभी किसी युवा खिलाड़ी में शायद ही देखा गया होगा। और उन्होंने वर्ल्ड कप के फाइनल में धोनी की तरह छक्का मारकर मैच फिनिश किया और धोनी की तरह सिक्स लगाकर मैच को फिनिश करने की आदत अब दिनेश बाना की पहचान बन गई है। दिनेश बाना के अंडर 19 करियर की बात करें तो उन्होंने 6 मैचों में महज 63 रन ही बनाए हैं। उनका एवरेज 31 का, लेकिन स्ट्राइक रेट 190 का है, जिससे उनके दम का पता चलता है। आपको शायद जानकर हैरानी होगी कि दिनेश बाना under 19 world cup में सिलेक्शन में मुख्य विकेटकीपर के दावेदार नहीं थे, लेकिन अपने प्रदर्शन से उन्होंने दरवाजा तोड़कर team india में एंट्री मारी। इसके पीछे एक मजेदार कहानी है। चैलेंजर सीरीज में इंडिया बी और इंडिया एफ के बीच अंडर 19 का मैच खेला जाना था और साथी खिलाड़ी निशांत संधू, जो कि अंडर 19 वर्ल्ड कप का हिस्सा थे, उन्होंने कहा कि आज तुम्हें देखने सेलेक्टर आ रहे हैं और दिनेश बाना ने निशांत से कहा, आज तू मेरे छक्के और चौके गिनना, सारे छक्के मैं उधर ही मारूंगा। उसके बाद दिनेश ने मैदान पर चौके छक्कों की बारिश कर दी और दरवाजा तोड़कर team india में एंट्री मारी। उस मैच में दिनेश बाना ने 90 गेंदों पर 10 चौके और 14 छक्के लगाते हुए 170 रन ठोक डाले और इस पारी के बाद से दिनेश बाना को रोकना असंभव हो गया और अब भविष्य में भी वो भारत के लिए विकेट कीपिंग के साथ साथ बल्लेबाजी में भी बड़े जौहर दिखाते नजर आएंगे। और हम तो यही चाहते हैं कि वो माही की तरह छक्का लगाकर भारत को लगातार वर्ल्ड चैंपियन बनाते रहें और देश का नाम रोशन करते रहें। तो दोस्तों, दिनेश बाना और राज बावा में से आपका फेवरेट कौन है, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। Cricket Sutra को आपने अगर अभी तक यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही में नोटिफिकेशन की घंटी को भी जरूर बजाइए। हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा और भारतीय क्रिकेट से जुड़ी हर अपडेट जानने के लिए बने रहिए Cricket Sutra के साथ।